एक भिन्न एक बटे तीन हो जाती है जब उसके अंश में एक जोड़ दिया जाता है और वह एक बटे चार हो जाती है जब उसके हर में एक घटा दिया जाता है। तो हमें भिन्न बतानी है, ठीक है। अब देखो हमें पता है जो भिन्न होती है वो अंश बटे हर होती है, तो इसमें अंश और हर को हम मान लेंगे। यहाँ हम लिखेंगे माना अंश बराबर एक्स और हर बराबर बाई, तो हमारी जो भिन्न है वो हो जाएगी अंश बटे हर। अब वो कह रहा है एक भिन्न एक बटे तीन हो जाती है जब उसके अंश में एक जोड़ा जाता, अंश में एक जोड़ना है अर्थात एक्स प्लस वन और हर में कुछ भी नहीं करना है, तब वो कितनी हो जाती है एक बटे तीन। अब इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन का एक्स में गुणा होगा तो तीन एक्स प्लस तीन का एक में होगा तीन बराबर बाई, बाई को इधर कर लो तो तीन एक्स माइनस के बाई, तीन को उधर कर दो तो माइनस के तीन, ये हमारी इक्वेशन नंबर फर्स्ट बन जाएगी। अब दूसरा उसने कहा है जब उसके हर से एक घटा एक घटाया जाता है तो वह एक बटे चार हो जाती है। अब हर में से एक घटाया जाएगा अर्थात अंश में कुछ भी नहीं, हर में एक घटाया जाएगा तो बाई माइनस एक तब वो एक बटे चार हो जाती है। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो चार एक्स बाई माइनस एक, ठीक है, तो चार एक्स बाई इधर आएगा माइनस का हो जाएगा, उधर बचेगा माइनस का एक, इसको डालेंगे इक्वेशन नंबर सेकेंड। अब इस इक्वेशन को इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो देखो तीन एक्स माइनस के बाई इज इक्वल माइनस के तीन, चार एक्स माइनस के वाई इज इक्वल माइनस के वन। या हम घटाएंगे, लिखेंगे घटाने पर, क्योंकि तभी चिन्ह चेंज हो पाएंगे। माइनस का प्लस, यहाँ माइनस का प्लस, यहाँ माइनस, तो माइनस के बाई से प्लस के बाई कैंसिल हो जाएंगे। तीन एक्स में से जब चार एक्स घटाएंगे तो माइनस के एक्स बचेगा और ये माइनस के तीन, ये प्लस का वन है तो यहाँ बचेगा माइनस के टू, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा तो एक्स का मान आया दो, ठीक है। फिर हम लिखते हैं एक्स का मान समीकरण एक में, ठीक है, समीकरण एक में रखेंगे। समीकरण एक क्या है, देखो ये है समीकरण एक, लिखेंगे तीन एक्स माइनस वाई बराबर माइनस के तीन, ठीक है, तो तीन एक्स की जगह दो रखेंगे, माइनस वाई बराबर माइनस के तीन, तो तीन दूनी छः उधर जाएगा तो ये माइनस का हो जाएगा, तो माइनस के वाई बराबर माइनस के नौ, माइनस से माइनस कैंसिल, तो वाई का मान नौ हो गया। इस तरीके से जो भिन्न बनेगी हमारी वो अंश बटे हर दो बटे नौ हो जाएगी।